हेलो गाईस, वेलकम टू एक्जाम फेवरेट, एक्जाम फेवरेट चानल में आपका फिर से स्वागत है और आपके लिए एक बहुत अच्छी वेकेंसी है, अगर से आपके पास में ग्रिजिसन के साथ में बीयड है तो आप वेकेंसी यहाँ यहाँ देख पा रहे होंगे, वेकेंसी आर्मी पुब्लिक इस्कूल भोपाल हमारे एम पी की वेकेंसी यह है, इसके लिए आप एप्लाइड कर सकते हैं और मैं इसका और एक address दिखाने वाला हूँ आपको लास्ट में वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा ओ ठीक है तो इसके लिए vacancy आई है अगर से ग्रुजिशन है आपके बस में beard है तो बिल्कुल आप इसमें teacher के लिए vacancy आई हुई इसके लिए apply कर सकते हैं ठीक है और post graduation है और beard है तो भी आप इसके लिए apply कर सकते हैं अब हम ले चार रहे हैं आपको कहाँ पर vacancy की details पर directly ठीक है तो application form PGTS और TGT और PRT के लिए vacancy आई हुई है 2022 इसके लिए इस medium की बात करें तो English medium होगा जो कि CBSC FI होगा ठीक है on regular basis are invited for following posters तो यहां पर आप vacancy देख पा रहे होंगे तीन भरती है मतब तीन पोस्ट है अगर से आपके पास में post graduation और साथ में beard पचास प्रतिसात अंगों के साथ है तो आप apply कर सकते हैं इसके लिए PGT में English, biology, psychology और history इन पोस्टों के लिए आप apply कर सकते हैं अगर से आपके पास में post graduation और साथ में beard है पचास प्रतिसात अंगों के साथ तो आपकी जो salary होगी हो 24,800 रुपे होगी साथ में great पे जो होती है आपकी और बात करें age limit की तो आप यहां देख पा रहेंगे below 40 years for fresh candidate ठीक है less than 5 years and below 57 years ठीक है तो आप यहां देख पा रहेंगे आपकी 40 years मतलब 40 years age मांगा गया है यहां पर बात करें TGT English की TGT में तो इसमें संसक्रत chemistry, physics, history, political science और geography ठीक है तो इसके लिए जो qualification लगेगा वो मात्रा, graduation इसनातक लगेगा अगर से आपके पास इसनातक है और साथ में beard है भी 50-30 अंगों के साथ में होना चाहिए तो आपकी जो salary इसमें age limit आप देख पा रहे होंगे बात करें हम primary teacher की तो primary teacher के लिए आपके पास में graduate मतलब की आपके पास इसनातक आपका होना चाहिए या फिर अथवा में आप है higher degree with two years diploma in elementary मतलब की दिखो आपके पास में graduation के साथ में अगर से आपके पास में beard है only graduation भी है तो आप इसके एप्लाइ कर सकते हैं ठीक है graduate एक तरफ graduate बोला है और दूसरे तरफ या फिर अथवा में बोला गया है higher degree with two years diploma in elementary degree in to dl यह मतलब d8 है d8 और फिर या फिर बीड वीट मिनिमम पचास परदिस्थां को जाद में अगर से आपके पास में केवल और केवल डीड भी है तो एप्लाइ कर सकते हैं या फिर आपके पास में केवल और केवल ग्रिजुसन है तो आप इसके लिए एपलाइ कर सकते हैं इस इसका धान रखेएगा salary आपकी यहाँ पर दिख रही है बात करें यहाँ पर कुछ नोट दिया गया है हाँ इसकी बात करें हम लाज्ट फिस जो होगी demand dropped है दीडी जो होती है यह आपके bank से करना पड़ता है ठीक है bank से pay करना होता है तो आपको डीडी जो है 100 रुपी की डीडी बनाना पड़ेगा आपको ठीक है इसकी जो लाज्ट डेट हो 15 जनुवरी 2022 होगी और only shortlist candidate will be called foreign हाँ इसके बाद में आपका only on exam नहीं होगी केवल और केवल interview होगा interview बेस पर आपका नाम आएगा ठीक है और interview जो होगा interview के लिए आपका आप अपना जब लिफापा भ एप्लिकेशन फार्म दिखा रहे हूं यह फार्म आपको हम टेलिग्राम चैनल पर उफलब्द करा देंगे ठीक है अगर से आप यहां से official website से download करना चाते है तो official website की लिंक है हम description box में दे देंगे ठीक है वहां से भी डाउनलोड दर सकते है यहां पिर डाइरेक्ट आपको चाहिए तो हमने टेलिग्राम से जुड़ चाहिए वहां पर आपको डारेक्टर फार्म मिल जाएगा और किस एड्रेस पर आपको फार्म बेजना है मैं बता रहा हूं और यह है रहा आपका एप्लिकेशन फार्म ठीक है इसको मतलब आपका कवंची पोस्ट के अपलाय कर र रहेगा नेशनल लेटी रहेगा इंडियान ठीक है इस्टेट आपका इड्रेस रहेगा आपको जरूर देना है ताकि आपके पास में देखो मोबाइल नंबर और यह में लाड़ी दिया है ताकि आपको से असने कसात में कॉंटेक्ट कर सकना चाहिए ठीक है फेमिली आपके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन दिये निर्देश डाउनलोड एंड प्रिंट द एप्लिकेशन फॉर्म ठीक है जो फॉर्म है इसको एपलाई मतलब की डाउनलोड कर लेना है प्रिंट कर लेना है उसके बाद फिल दर नेम आफ ओनली वन इसकूल इन क्लस्टर ठीक है उसके बाद में आल डिटेल्स एटसर वन परसंट फील ऑफ इन ब्लॉग क्यूपिटल लेटर्स आपको पता है उसके बाद में ब्लॉग क्यूपिटल लेटर्स में भर दी है ठीक है फिर पेस्ट वन मतलब कि पासपोर्ट साइट की फोटो होगी आंद फॉर्म अनद फॉर अब करते हैं तो वो कि जो की आपको एक्सेप्टेट नहीं है ठीक है सेंड बाइप पोस्ट करना है और किस पर करना है मैं आपको बता रहाँ तो अब जैसे पोश्ट करने करेंगा तो पोश्ट में आपके जो क्वालिफिकेशन है उनके डाकुमेंट्स और सेल्पा तो मतलब कि आपको जो मैं एड्रेस बता रहा हूँ ठीक है यह आर्मी इसकूल भोपाल के नाम से निकलिये है इसे के नाम से आपके डेडी बनेगी 100 रूपे की ठीक है और किस अड्रेस पर भेजना है मैं आपको वह डेटेल से दिखा रहा हूँ ठीक है अब आप यहां देख पा रहांगे यह आपका एडस है मतलब यह लिफा पर लिखना जरूरी है ठीक है इस एड्रेस पर आपको भेजना है और आपने प्द गा नाम और अपना नाम लिफा पर जरूर लिखिएगा ठीक है आर्मी पब्लिक इश्कुल भोपाल डोरैंचल नेवरी हिल्स पियो मोतिलाल नहिरु नगर भोपाल और उसके बाद में वहां का जो पिन कोड है वो है 462038 MP इस एड्रेस पर आपको फार्म बाइपोस्ट सेंड करना होगा ठीक है चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब क करके बेल आइकन कॉल कर लिजेगा तक कि आपके पास सभी प्रकार के नोटिफिकेशन असनिक साथ पहुँच सके ठीक है ठीक है ठीकिस सूमच मिलते हैं अगले वीडियों फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कर दीजेगा